प्रिय दर्शकों, हमारे चैनल स्प्रेडिंग Dharma में आपका स्वागत है। दर्शकों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आचार्य कौशिक जी महाराज जी का जीवन परिचय। तो दोस्तों, हम अपनी वीडियो शुरू करते हैं। आचार्य कौशिक जी महाराज का जन्म 26 मार्च 1974 को एक सानिध्य ब्राह्मण परिवार में आगरा जिले के तासौड़ गांव में हुआ था। अपने बचपन के दिनों से उन्होंने साधु संतों के बीच बैठना शुरू कर दिया था और विभिन्न उपदेशों में भाग लेने के लिए पूरी तरह से प्रयास किया। जब उन्होंने प्राथमिक विद्यालय में अध्ययन किया तो वे अपने गांव के गुफा आश्रम में रामायण सत्र में भाग लेते थे। एक दिन पूज्य पूरन दास जी महाराज ने उन्हें देखा और उन्होंने कहा कि यह बच्चा एक दिन सभी को गर्वित करेगा और उनका कथन सही साबित हुआ। बहुत कम उम्र में वह एक स्कूल के दौरे पर वृंदावन आए और पूज्य श्री डोंगरे जी महाराज के शिष्य श्री कमलेश जी महाराज के एक सत्र में भाग लेने में सफल रहे। तब से वे बांके बिहारी जी के दिव्यता और भक्ति के बारे में अधिक जागरूक हो गए। उन्होंने अपने माता-पिता को अपनी आगे की पढ़ाई के लिए वृंदावन भेजने का आग्रह किया। कौशिक जी ने श्रीमद् भागवत कथा के कई वर्गों में भाग लिया और बड़ी आसानी से संस्कृत भाषा में मास्टर डिग्री पूरी की। परम पूज्य आचार्य महामंडलेश्वर स्वामी श्री अवधेशानंद गिरी जी महाराज का गौरवशाली शिष्य होने के नाते उन्होंने इस गुरु शिष्य परंपरा मसाल को एक कदम आगे बढ़ाया है। उनके जीवन के शुरुआती चरणों में लोग कहते थे कि इस संबंधित क्षेत्र में कुछ नहीं कर सकते हैं। उन्होंने इसे एक चुनौती के रूप में लिया है। उन्होंने अपने हर आलोचक को दिखाया कि यदि आप दृढ़ संकल्प और समर्पण के साथ काम करते हैं तो आप अपने लक्ष्यों को प्राप्त कर सकते हैं। आज उनके प्रवचन लाखों श्रोताओं के मन और आत्मा को डिटॉक्सीफाई करते हैं। उनका प्रभाव इतना गहरा है कि लाखों लोग महाराज श्री की उपस्थिति में उनकी शक्ति के लिए ऋणी हैं और इस बात को हतोत्साहित करते हैं कि उनके जीवन को सकारात्मक के लिए बदलें। एक दिव्य अनुग्रह के माध्यम से महाराज श्री ने संगीत में कोई औपचारिक प्रशिक्षण नहीं होने के बावजूद अपने प्रवचन में एक आत्मीय लोक और शास्त्रीय भारतीय संगीत का प्रतिपादन किया। उनकी आवाज़ को सुनना निश्चित रूप से एक विशेषाधिकार और सम्मान है जो लाखों भक्तों के लिए वाउचर है। उनका सार्वभौमिक और सरल संदेश यह है कि प्रेम और ज्ञान घृणा और संकट पर हावी हो सकते हैं। आज महाराज श्री जी भगवान बांके बिहारी के लाखों भक्तों को आकर्षित करने के लिए दुनिया भर में यात्रा करते हैं और अधिक महत्वपूर्ण बात यह है, देवत्व के संदर्भ में उनकी मानसिक और साथ ही सामाजिक स्थिति में सुधार करने के लिए उन्होंने विभिन्न देशों जैसे Singapore, Malaysia, Indonesia, Thailand, Taiwan और अन्य क्षेत्रों में प्रचार किया है और निकट भविष्य में भी वह ऐसा करना जारी रखेंगे। उनकी सामाजिक स्थिति को देखते हुए उत्तर प्रदेश उच्च न्यायालय ने यूपी सरकार को उन्हें कड़ी सुरक्षा प्रदान करने का आदेश दिया है। गौरतलब है, कई बार पूज्य श्री पर समाज के बुरे तत्वों द्वारा हमला किया गया है। महाराज जी श्री जी को उनकी जाति, पंथ या रंग को देखे बिना उनके पवित्र आशीर्वाद और पूज्य श्री को लेने के लिए एक बड़ी भीड़ आती है। उनका मानना है कि हम सभी को पूरी प्रतिबद्धता के साथ अपना काम करने के लिए एक ही स्रोत से पृथ्वी पर भेजा जाता है। उनकी कथा में शामिल होना एक बहुत खुशी की बात है, जहां आप खुद को अपने शुद्ध रूप में पा सकते हैं। हम यहाँ क्या कर रहे हैं, हमारे कर्तव्य क्या हैं जिनका हम पालन नहीं कर रहे हैं, हम अपने जीवन को एक शांतिपूर्ण कैसे बना सकते हैं, और ऐसे कई सवालों के जवाब उनके सत्रों के माध्यम से दिए गए हैं। प्रिय दर्शकों, हमारे चैनल स्प्रेडिंग Dharma को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। अंत में हम यह कह सकते हैं कि हम उनके दिव्य जीवन को संक्षेप में नहीं बता सकते, क्योंकि हमारे पास उनके साथ मेल खाने के लिए इतना ज्ञान नहीं है और ना ही हमारे पास उनकी गतिविधियों को कलमबद्ध करने की इतनी क्षमता है। दर्शकों, हमारी वीडियो अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री कृष्णा दर्शकों।